सब्सक्राइब करिए टेकी आसे यूटिव चैनल को साथ में लगा बेल आइकन को भी प्रेस करिए तक कि आपको मिले मेरे वीडियो के बडेट सबसे पहले देखते के लिए हलो गाइज वेलकम टो टेकी आसे यूटिव चैनल और गाईज आप में से बहुत सारे लोग मुझस सा डिवाइज अच्छा रह सकते है प्रोस के उसमें कॉंस के तो आज की स्वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं 5000 से लेके 15,000 के बीच में सारे डिवाइज की जो के आपके लिए अच्छे स्मार्टफोन बन सकते हैं तो गाइस चेलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं प्रेंच वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले स्मार्टफोन की बात करते हैं मतलब 5000 की रेंज में सबसे बेस्ट डिवाइस अभी आप प्रशेस कर सकते हो वह है यहाँ पर नई कंपनी लॉंच हुए जिसका नाम है मोबी स्टार सी क्यू मॉडल नंबर है यह आपको फ डूल सीम प्लस अलक से डेडिकेटेड माइक्रोडी कार्ड का स्लॉट मिल जाता है 4G वोल्टी का सपोर्ट तो ही और साथिताथ यहाँ पर आपको 2GB की रैम 16GB की स्टोरेज और 3000 एमेच की वैटरी देखने को मिल जाती है तो 5000 में इससे बड़िया स्पसिफिकेशन आपको आज की तारिक में नहीं मिलने वाले हाँ टैनोर डी में मिलते थे बड़ अभी फिलाल तो फोन मिल नहीं रहा है और रेट भी फाइवे से भी आगर आप कंपैर करते हो तो यह फोन बढ़िया है और 1000 चीपर यह तो 5000 में आप यहाँ पर मोवी स्टार सीक्यू ले सकते हो बै यहाँ पर स्पेसिलिकेशन आपको मिल जाता है 7000 की रेंज में अब यहाँ पर बिलो डिजाइन की बात करें तो यहाँ पर आपको बैक में ग्लॉसी टाप का आपको पॉली कार्बोनेट बॉडी वाले डिजाइन देखने को मिल जाती है वीव वी नाइन जैसे दिखते है यहाँ पर आपको ग्लॉसी टाप का मटेरियल यूज करागा है अब डिस्प्ले की बात कर लेता तो यहाँ पर 7000 में कंपणी ने 18-29 का डिस्प्ले दिख्ले दिया हुआ है 5.45 इंच का आपको स्क्रीन मिल जाती है साथी साथ यहाँ पर HD प्लेस रेजलूशन मिल जाएगा साथी साथ यहाँ पर परफॉर्मेंस के लिए कंपणी ने लगा है यहाँ पर मीटेक का 6739 का प्रोसेसर यूज कि आप बोल सकते हो एवरेज है बहुत अच्छा भी नहीं बहुत बेकार भी नहीं फिर भी डिसंट 7000 के इसाफ साथ आपको देखने को मिल जाएगा अब यहा साथ 7000 के इसाफ से कंपणी ने यहाँ पर एटेलीस डूल कैमरा दिया हुआ है बले नाम का हो जो भी हो बट फिर भी आपको सिंगल कैमरा भी मिलता है तो डूल कैमरा अच्छा है एस कंपार टू सिंगल कैमरे से तो कैमरा परफॉर्मेंस आपको डिसंट देखने को मिल जा तो डेफिनेटली आई वूमी का आई टू आप देख सकते हैं अब नौजर की प्राइस पॉइंट पर सबसे बढ़िया फोन कॉंसर रहने वाल है तो मैं आपको पता दूं यहाँ पर एक मार्किट को अलगी जागे पर लेकर चले गया है यहाँ पर यह डिवाइस का नाम है यहाँ पर आपको बहुत ही बढ़िया रहने वाल है अब डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले भी यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा दिखने को मिलता है ले वाले सेचुरेशन है यहाँ ब्राइटनेस भी इस्प्ले में आपको बहुत ही कमाल की देखने को मिल जाएगी 3GB की RAM मिल जाएगी 32GB की स्टोरिज मिल जाएगी अच्छी चीज यह है कि यहाँ पर आपको डेडिकेटेड वाले डेटो डेट लाइफ में अब यहाँ पर बात कर लेते कैमरास की तो कैमरा भी यहाँ पर OPPO का यह आप बोल सकते हो रियल मिन वन का बहुत ही बढ़िया है 8MP का पूस सेलफी कैमरा देखने को मिलता है AI या टेकनोलोजी का भी यूज करा गया है बैक में आपको 13MP का कैमरा देखने को मिल जाता है जो के max 1080p में वीडियो रिकोर्डिंग कर सकता है और यह भी बहुत ही अच्छी है यहाँ पर static picture देखने को मिल जाती है तो कैमरा भी यही डिवाइस में बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाता है तीनातर 410MH की बैटरी है जो के अगें एक से देट दिन आपका नॉर्मल टू मॉडर यूस पे निकाल देगा साथी दाथ यहाँ पर आपको और यह आउट अटा बॉक्स देखने को मिल जाता है और सेंसर भी आपको सारे देखने को मिल जाते है अब प्रोस तो बहुत सारे कॉंस एक दो आपको गिना देता हूँ यहाँ पर एक कॉन है जो सबसे मेजर कॉन है यह जो के डील ब्रेकर भी रह सकता है वो है यहाँ पर इसमें आपको फिंगरबिंट स्कैनर देखने को नहीं मिलता है बट उसको कवर करने के लिए यहाँ आ जाके परचेस कर सकते हो अब 10 यह 11000 की रेंज में आपको सबसे बढ़िया डिवाइस कौन सा मिलेगा वह है यहाँ पर यहाँ पर आपको जो बैजले टॉप और बोटम में बहुत ही कम देखने को मिल जाते है अब यहाँ पर रैम और स्ट्रेज आपको 3GB की रैम मिल जागी साथी दाथ यहाँ पर आपको Dual SIM प्लस Memory Card का सपोर्ट डेखने को मिल जाएगा और यहाँ पर भी आप दो SIM आप जो नहीं 4G SIM यहाँ पर चला सकते हो Performance के लिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा Snapdragon 636 जो के बहुत ही दाधा Powerful है और Power Efficient है तो Performance भी यह डिवाइस में आपकी बहुत ही बढ़िया रहने वाली है Cameras यहाँ पर आपको Back में Dual Camera का Setup देखने को मिल जाएगा 13MP का Primary Camera है 5MP का Depth Sensing के लिए Camera दिया हुआ हुआ है यहाँ पर 5000 इमिज की बैटरी और Oreo Auto the Box मिल जाएगा और Stock Android का Support देखने को मिल जाएगा तो और अगर आपका 11,000 का Budget है Selfie इतिने लेने में इंट्रेस्टेड नहीं हो बागि और और एक फोन अच्छा बड़ी आसी चीए तो 11,000 में आप Asus Zenfone Max Pro M1 भी ले सकते हो अब बात आजेती हैं आपर 15,000 में सबसे आल राउंडर फोन आपको कौन सा मिलेगा तो वो है यहाँ पर Xiaomi का Redmi Note 5 Pro 15,000 में आपको 64GB प्लस 4GB ले वेरीन देखने को मिल जाता है अब यहाँ पर यह फोन के आप सभी को पते ही है स्पेसिफिकेशन Metal का Unibody Design दिया हुआ है साथी साथ यहाँ पर यह फोन की जो हालेटिंग फिचर है वो है यहाँ पर यह फोन का कैमरा यूग अगर आप competition से compare करते हैं तो डेफिनेटली 15,000 में अलगी लेवल पर चले आता है 12 Megapixel का primary camera मिल जाता है 5 Megapixel को depth sensing वालत देखने को मिल जाता है 20 Megapixel का selfie camera मिलता है LED flash भी मिल जाता फिर camera highest priorities में से 15,000 का budget है आग बन कर लो Note 5 Pro ले लो इससे बढ़िया camera आपको देखने को नहीं मिलेगा RAM और storage में आपको decent मिल जाती है 4GB की RAM में 14 dB की storage है साथी ताथ hybrid slot है वो ठीक है कौन आप बोल सकते हो पर यहाँ पर भी आपको update में dual 4G voltage का support देखने को मिल गया है तो यहा स्कैनर है सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाती है साथी ताथ Oreo का भी update यह phone में आ चुका है तो और अगर देखा जाए 15,000 में आपको एक all-rounder सबसे बड़िया phone चीए अच्छे cameras के साथ में तो note 5 pro आप आराम से ले सकते हो value for money device है गता ही होप कि हमें को यह वीडियो आपको पसंद आई होगी पांस से लेके 15,000 के बीच में साथ स्मार्टफोन जो मुझे अच्छे लगते है मिने आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ और आपको कौन सा फेवरेट फोन है या आपको कौन सा value for money लगता है ज़रूर बताना नीचे मुझे comments में और इस टाप की वीडियो और मैं बनाओ या नहीं बनाओ ज़रूर बताना नीचे comments में I hope कि आपको उडियो पसंद आई होगी और गैस अगर आपको उडियो पसंद आए तो like, share, subscribe करना मत बुलना मिलता है आप से से लिए किसी वीडियो में है जब तक के लिए thank you